हेलो एवरीवन, क्या आप 10 से लेकर 15,000 के बीच में 5G smartphone खोज रहे हो? तो मैं हूं ना, तो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं 10 से 15,000 के बीच में 5G smartphones. तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। हमारा पहला स्मार्टफोन लावा ब्लेज 5G है। इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 चिपसेट दिया गया है, जिसका क्लॉक स्पीड रेट 2.2 गीगाहर्ट्ज़ है। इस स्मार्टफोन में 6.5 इंच का LCD IPS display और 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। और कैमरा की बात करें तो रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल और फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का दे रखा है। इस स्मार्टफोन में 5000 mAh का बैटरी और टाइप सी चार्जिंग पोर्ट दिया है। तो कमेंट में बताना कि ये वाला स्मार्टफोन आपको कैसा लगा। दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसके अमेज़न पर प्राइस है। हमारा दूसरा स्मार्टफोन है Samsung Galaxy M thirteen five G, जिसका प्राइस अमेज़न पर ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। इस स्मार्टफोन में भी मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर लगा हुआ है। डिस्प्ले की बात करें तो 6.5 इंच का P L S I P S L C D लगा हुआ है। इसमें रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरा मात्र 5 मेगापिक्सल का है। हमारा अगला स्मार्टफोन है Redmi 11 Prime 5G, जिसका प्राइस अमेज़न पर बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। इस स्मार्टफोन में भी मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसमें 6.5 इंच का LCD IPS display दे रखा है, जिसका रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज का है। रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का दे रखा है। इस स्मार्टफोन में 5000 mAh की बैटरी और टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है। हमारा अगला स्मार्टफोन है iQOO Z six lite five G, जिसका प्राइस तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। इस स्मार्टफोन में अब तक का सबसे latest processor Snapdragon four gen one देखने को मिलता है। इसमें 6.5 इंच का LCD IPS display देखने को मिलता है, जिसका रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज है। इसमें रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का और फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का दे रखा है। iQOO Z six lite five G में 5000 mAh की बड़ी बैटरी और 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताओ कि इन सब में से आपको सबसे अच्छा स्मार्टफोन कौन सा लगा।